हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल में एक बार फिर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कुछ अधिकार के बारे में जो बच्चों से संबंधित है और बाल मनोविज्ञान के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आप, मैं हूं आपका दोस्त राजेश रंजन और आप देख रहे हैं मेरे चैनल jtet ki taiyari। तो RTE से संबंधित आज टॉपिक बनाया हूँ, राइट टू एजुकेशन से संबंधित है। इसमें एक सवाल तो हर एक बार पूछी जाती है, अभी CTET में पूछा गया था, मैं आगे बात करता हूँ, उस पर चर्चा करता हूँ। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ कि RTE, RTE का पूरा full form right to education है, जो 2009 में एक्ट बना भारत में। इसका हिंदी है शिक्षा का अधिकार अधिनियम। अगर इसकी बात करते हैं तो इसमें यह अनुसूची 1 में है, 38 धारा और 7 अध्याय इसमें है। आगे की बात करते हैं तो दुनिया में सबसे पहले नॉर्वे वह देश था जो इस पर अधिनियम बनाया। कौन सा देश? नॉर्वे। नॉर्वे देश ने क्या बनाया? अधिनियम बनाया। भारत कैमा है, ये देखिए नॉर्वे, नॉर्वे देश सबसे पहला इस पर अधिनियम बनाया। और भारत का स्थान जो है एक सौ पैंतीसवां है, एक सौ पैंतीसवां देश भारत है जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू किया। आगे बात करते हैं तो RTE को भारतीय संविधान के अनुच्छेद 45 में रखा गया था, जो नीति निदेशक तत्व के अंतर्गत थे। यहाँ पे देखिए ध्यान से दोस्तों, नीति निदेशक तत्व में जो भी पॉइंट रखे गए हैं तो उस पर जब तक अधिनियम नहीं बनते तब तक वह परिवर्तन में नहीं आते हैं। <laughs> तो <coughs> छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में इसे मूल अधिकार में जोड़ा गया, यानी कि एक्ट बनाया गया और मौलिक अधिकार में उसको लाया गया। जब इसे मौलिक अधिकार में लाया गया तो जानते हैं आपके मौलिक अधिकार भाग 3 में है, ये भाग 3 में है जिसको संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। और भाग 3 में 21 ए में इसको लाके रखा गया, अनुच्छेद 21 का ए। इसमें प्रावधान तो पहले से ही है, 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा का अधिकार, लेकिन यहाँ पे मौलिक अधिकार में आने के बाद में अब बच्चों को पावर मिल गया, मौलिक अधिकार मिल गया कि उसे पढ़ने से कोई नहीं रोक सकता, उसका एक अपना अधिकार मिल गया। अभी जो CTET में प्रश्न आया था मैं उसकी चर्चा करता हूँ। यहाँ पे लिखा था कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत निःशक्त बच्चों को कितने वर्ष के लिए निःशुल्क शिक्षा का अधिकार है? तो 6 से 14, 6 से 15, 6 से 18 और 6 से 16, इस तरह से 4 ऑप्शन थे। तो इसमें भटकने की ज़रूरत नहीं है, निःशक्त बच्चों के लिए भी, भी चौ-, 6 से 14 वर्ष ही है और साधारण बच्चों के लिए भी उतना ही है।
तो आगे की बात करते हैं, मैं अधिनियम की बात करता हूँ कि यह सबसे पहले कहाँ पारित हुआ? राज्यसभा में 20 जुलाई 2009 को पारित हुआ, लोकसभा में 4 अगस्त 2009 को और राष्ट्रपति का हस्ताक्षर 26 अगस्त 2009 को हुआ और अंततः पूरे देश में जम्मू कश्मीर को छोड़कर 1 अप्रैल 2010 को पूरे देश में लागू किया गया। तो ये अधिनियम हो गया। अब शिक्षक के अनुपात की बात करते हैं तो शिक्षक का अनुपात है एक से पाँच, यानी कि प्राइमरी स्कूलों में तीस बच्चे पर एक शिक्षक और मिडिल स्कूलों में पैंतीस बच्चे पर एक शिक्षक। प्राइमरी कार्य दिवस की बात करते हैं 200 दिवस है 800 घंटे और यूपीएस मध्य विद्यालय में 220 दिवस हज़ार घंटे। एसएम एसएमसी का अध्यक्ष पेरेंट्स ही होंगे, यानी कि एसएमसी का अध्यक्ष पेरेंट्स ही होंगे जिनके बच्चे वहाँ पर पढ़ते हों। तो ये रहा मेरा RTE के बारे में कुछ ये जानकारी था। और अब थोड़ी सी बात करते हैं एग्ज़ाम पॉइंट, कहाँ से क्वेश्चन बनाते हैं, किस तरह से क्वेश्चन को पूछे जाते हैं। तो एग्ज़ाम पॉइंट को देखिए, सबसे पहला एग्ज़ाम पॉइंट यहाँ पर बनता है कि RTE को पूरे भारत में कब लागू किया गया, एक अप्रैल 2010, पहला पॉइंट, एकदम इसको याद करना पड़ेगा। दूसरा पॉइंट, RTE कहाँ लागू नहीं है भारत में, तो जम्मू कश्मीर में लागू नहीं है। दो एग्जाम पॉइंट हो गए। तीसरा एग्जाम पॉइंट, RTE के तहत कितने वर्ष तक मुफ्त शिक्षा का की सॉरी मुफ्त शिक्षा का प्रावधान है। RTE के तहत कितने वर्ष तक मुफ्त शिक्षा का प्रावधान है, तो 6 से 14 वर्ष, यह भी एक एग्जाम पॉइंट है। अगला पॉइंट देख लेते हैं कि RTE को कहाँ मौलिक अधिकार में जोड़ा गया, कितने अनुच्छेद में, 21 ए। दोस्तों 21 में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता है, लेकिन 21 ए जोड़ा गया, याद रखिएगा 21 का ए। भाग कितने में है, तो भाग तीन में है। ये एग्जाम पॉइंट्स हैं। आगे एग्जाम पॉइंट्स को देखते हैं कि कैमा संविधान संशोधन में इसको जोड़ा गया, छियासीवां संविधान संशोधन, ये एग्जाम पॉइंट्स है, कब जोड़ा गया, 2002 में। ये भी एग्जाम पॉइंट्स है। तो चार पांच पॉइंट हमें एग्जाम से संबंधित यहाँ पे मिले। अब अगला पॉइंट देख लेते हैं कि अंतिम पॉइंट है कि RTE मौलिक अधिकार में आने से पहले कितने अनुच्छेद में थे, तो अनुच्छेद 45। ये चार पांच पॉइंट इससे जो महत्वपूर्ण है, जो एग्जामों में पूछे जाते हैं, ये इस, ये सब पॉइंटों को आपको याद करना होगा। और एक दो बार आप वीडियो देखोगे तो आपको पूरी तरह से मुझे विश्वास है कि समझ में आ जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कर दीजिए, कमेंट भी कीजिए, अगर कोई कमी है, कुछ और चाहते हैं आप तो मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ वीडियो समाप्त करते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।